Hello students, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल gaur classes पर। gaur classes यानी मैथ्स भी एंड मस्ती भी। तो बच्चों आज की जो क्लास रहेगी उसके अंदर हम करने वाले हैं M L Aggarwal का, M L Bhargava का। M L Aggarwal तो ऑलरेडी आपके पास अवेलेबल है। M L Bhargava का हम चैप्टर नंबर थर्ड करने जा रहे हैं, जिसमें हम बात करेंगे आज न्यूमेरिकल इनइक्वलिटीज के क्वेश्चंस की। ठीक है, इसमें जो चैप्टर थर्ड है वो Numerical Inequality का चैप्टर है। तो अब यहाँ पर जो एक्सरसाइज होगी 3.1 वो हम स्टार्ट करने वाले हैं। बेसिक कंसेप्ट्स की अगर मैं बात करूं तो वो आप देख सकते हैं जो हमारी रेगुलर वीडियोस हैं उसका लिंक मैं ऊपर आई बटन में दे रहा हूं, सेकंड चैप्टर के जो बेसिक कंसेप्ट्स है उसका, तो वहां पर जाके आप वो वीडियोस देख सकते हैं इजीली और वहां से आप सारा बेसिक जो है वो समझ सकते हैं। ठीक है, इस सीरीज़ के अंदर हम इसकी एक्सरसाइज करने वाले हैं। एक्सरसाइज चार एक्सरसाइज है, चारों की चारों एक्सरसाइज मैं आपको कराने वाला हूँ। तो आज की जो वीडियो रहेगी उसमें 3.1 हम कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पर अब सबसे पहला जो क्वेश्चन हम जाते हैं तो ये आपको इनइक्वलिटीज दे रखी है यहाँ पर, कहता है solve the following inequalities for the x belongs to real number. ठीक है, यहाँ पर आ जाएगा जी real number. Also represent the solution set on the number line, और इसको सॉल्व भी करना है, सॉल्व करने के बाद उसे हमें नंबर लाइन पर भी रिप्रेजेंट करना है। तो एक क्वेश्चन हम ले लेते हैं, इसका जो फर्स्ट पार्ट है उसको ले लेते हैं। तो यहाँ पर कहता है four x plus three less than six x plus seven. तो यहाँ से आप x की वैल्यू फाइंड करेंगे तो उसके लिए आप इसको इधर लाके माइनस करेंगे तो हो जाएगा माइनस टू एक्स, और थ्री को उधर ले जाके माइनस करेंगे तो हो जाएगा फोर। अब क्योंकि हमें x की वैल्यू निकालनी है तो x की तरफ अगर कभी भी नेगेटिव साइन होगा तो उस साइन को आपको हटा देना है। ठीक है, माइनस साइन कभी भी x की तरफ नहीं रखना है। और इनइक्वलिटी के अंदर जब आप साइन को कॉमन लेते हो तो क्या करेंगे, यहाँ से जैसे माइनस टू है तो माइनस टू से अगर हम इसको डिवाइड करने वाले हैं तो ये आएगा x greater than minus two. ठीक है, साइन जो इनइक्वलिटी का है वो चेंज हो जाएगा, लेस है तो ग्रेटर हो जाएगा, भाई ग्रेटर है तो लेस हो जाएगा। तो ये हमारा सॉल्यूशन है कि x की वैल्यू ग्रेटर देन माइनस टू होनी चाहिए। ठीक है, इसको आप इंटरवल्स में कैसे लिख सकते हैं, माइनस टू से लेकर पॉजिटिव इन्फिनिटी तक। अब माइनस टू की तरफ भी सिर्फ ग्रेटर देन का साइन है, इक्वल्स टू साइन नहीं है, तो यहाँ पर जो इंटरवल रहेगा ओपन रहेगा और यहाँ पर भी इंटरवल ओपन ही रहेगा। इन्फिनिटी की तरफ तो भैया हमेशा ही ओपन रहता है। ठीक है, अब इसको नंबर लाइन पे आपको रिप्रेजेंट करना है, तो नंबर लाइन आप बनाओ, माइनस टू यहाँ शो कर दो, इधर नेगेटिव इन्फिनिटी है, इधर पॉजिटिव इन्फिनिटी है। अब वैल्यू इससे बड़ी है तो यहाँ पर एक ऐसे छोटा सर्कल बना दो और उसको ब्लैंक छोड़ दो, उसको नॉट बोलते हैं। ठीक है, अब इसके जो राइट वाला हिस्सा है जो ग्रेटर देन है उसको आप शेड कर दो। ठीक है, इसको थोड़ा सा डार्क कर दो, यानी ये आपका सॉल्यूशन आ जाएगा नंबर लाइन के ऊपर। अब इसमें से एक पार्ट हम कर लेते हैं, फोर्थ पार्ट और कर लेते हैं। यहाँ पर देखो एक्स अपॉन टू है लेफ्ट, लेफ्ट हैंड साइड में, यहाँ पर ये दो टर्म है तो पहले इन दोनों को एलसीएम लेके सिंप्लीफाई कर लेते हैं। X upon two less than five और थ्री के एलसीएम लेंगे फिफ्टीन आ जाएगा, फाइव से इसको मल्टीप्लाई कर दो, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव एक्स, फाइव टू ज़ा टेन, और यहाँ पर बीच में माइनस का साइन है तो थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे इसको तो थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, और ये माइनस ये माइनस मिलकर प्लस हो जाएगा थ्री थ्री ज़ा नाइन। तो ये आ गया x upon two less than twenty five minus twenty one four x minus one divided by fifteen. Cross multiply करेंगे fifteen x इधर से आ जाएगा एट एक्स माइनस टू, इसको इधर लाएंगे आप सेवन एक्स, तो एक्स की वैल्यू आएगी less than minus two by seven. Fraction में आ रही है वैल्यू, फ्रैक्शन में ही छोड़ दो इसको, डेसिमल वेसिमल में आपको लिखने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। ठीक है, अब यहाँ पर इंटरवल के हिसाब से अगर आप आंसर दोगे तो अब यहाँ पर लेस देन है, लेस देन मतलब कहाँ तक, माइनस इन्फिनिटी तक। ठीक है, माइनस टू बाई सेवन की तरफ भी ओपन और इधर भी ओपन। जब भी यहाँ इक्वल्स टू का साइन होगा तो क्लोज इंटरवल लगाना है, अदरवाइज आपको ओपन लगाना है। इन्फिनिटी की तरफ तो हमेशा ही ओपन रहेगा। इसको नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करेंगे तो माइनस टू बाई सेवन यहाँ पर ये जीरो है, माइनस टू बाई सेवन यहाँ पर कहीं आ जाएगा, ये नेगेटिव इन्फिनिटी हो गई, ये पॉजिटिव इन्फिनिटी हो गई, तो इससे लेस देन है तो माइनस टू बाई सेवन से लेफ्ट पे यहाँ पर जो पोर्शन है इसको आप शेड कर देंगे, ये आपका आंसर आ जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर्थ का। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट में भी कहता है कि solve the following inequalities for the x belongs to R, also represent the solution set on the number line. Same he question कह रहा है। ठीक है, यहाँ पर जो पार्ट्स हैं इसमें एक इक्वल्स टू वाला पार्ट्स कर लेते हैं, चलो सेकंड पार्ट करते हैं। सेकंड पार्ट में कहता है यहाँ पर थ्री इंटू में x minus two upon five greater than और equals to five two minus x by three. तो यहाँ पहले तो आप ब्रैकेट्स इसकी ना उसको ओपन करो, थ्री एक्स थ्री टू ज़ा सिक्स अपॉन में फाइव, दस आ जाएगा फाइव टू ज़ा ten minus five x divided by three. अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, थ्री थ्री ज़ा नाइन एक्स, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, फाइव टेन ज़ा फिफ्टी, फाइव फाइव ट्वेंटी फाइव x. X वाली टर्म को इधर लाएंगे, ट्वेंटी फाइव को इधर लाके प्लस कर देंगे तो हो जाएगा थर्टी फोर एक्स। इसको उधर ले जाके माइनस कर देंगे तो ओ, सॉरी प्लस हो जाएगा, प्लस होने के बाद यह बन जाएगा आपके पास फिफ्टी सिक्सटी एट। तो इसको थर्टी फोर से डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा यहाँ पर टू। अब ये कह रहा है कि एक्स की वैल्यू ग्रेटर देन और इक्वल्स टू टू है, तो इसका मतलब जब आप इसको इंटरवल में दिखाएंगे तो कैसे दिखाएंगे, टू से इन्फिनिटी तक। अब टू को भी आपको काउंट करना है, इक्वल्स टू का साइन आ गया मतलब टू को भी हमें लेना है, उसको छोड़ के नहीं जाना है। ठीक है, तो यहाँ पर आपको क्लोज इंटरवल लगा देना, यहाँ तो हमेशा ओपन ही रहेगा। नंबर लाइन बनाएंगे, ठीक है, यहाँ जीरो है, यहाँ टू है, यहाँ पॉजिटिव इन्फिनिटी, यहाँ नेगेटिव इन्फिनिटी, तो ग्रेटर देन की बात कर रहा है, यहाँ पर नोट लगाएंगे, इसको डार्क कर देंगे क्योंकि ये भी सॉल्यूशन का पार्ट है, और जो राइट वाला हिस्सा है इसका ये भी हम शेड कर देंगे, ये आपका आंसर आ जाएगा नंबर लाइन पर। ठीक है, इसका भी एक फोर्थ पार्ट और देखते हैं। यहाँ पर two x minus three upon four plus eight है, तो इसका हम एलसीएम लेते हैं, चलो अगले स्टेप में करते हैं। ठीक है, यहाँ पर एलसीएम लो, इसका फोर आ गया, इधर आ जाएगा two x minus three plus four eight ज़ा थर्टी टू, इधर एलसीएम लिया थ्री टू ज़ा six plus four x, cross multiply कर दो, थ्री टू ज़ा सिक्स एक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन, यहाँ पर नाइन्टी सिक्स, सिक्स फोर ज़ा twenty four plus sixteen x. X को इधर लाके इसके साथ सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा माइनस टेन एक्स, बाकी सबको उधर ले जाओ। तो यहाँ पर देखो 96 में से अगर आप 9 माइनस करते हो तो आ जाएगा आपके पास 87। 87 को उधर ले जाएंगे तो प्लस हो जाएगा, सॉरी माइनस हो जाएगा, 24 माइनस एटी सेवन, तो आ जाएगा माइनस टेन एक्स और seven minus four three, eight minus two six. अब यहाँ से माइनस टेन से डिवाइड करेंगे, माइनस से डिवाइड कर रहे हैं मतलब इधर एक्स की तरफ नेगेटिव है, तो क्या करना पड़ेगा हमें, इसका जो साइन है इनइक्वलिटी का उसको चेंज करना पड़ेगा। तो ये हो जाएगा x less than equals to six point three. ठीक है, इसको आप अब जैसे टेन से डिवाइड कर रहे हैं तो आप पॉइंट में लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है, नहीं तो आप सिक्सटी थ्री बाई टेन भी लिख दोगे तो भी आपका आंसर ठीक ही रहेगा। ठीक है, जैसे मर्जी आप कर सकते हो। बुक में सिक्सटी थ्री बाई टेन लिखा हुआ है, ठीक है, हमने सिक्स पॉइंट थ्री लिख दिया, उससे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। अब आपका जो आंसर है लेस देन है, लेस देन का मतलब हो गया नेगेटिव इन्फिनिटी की तरफ, कहाँ से, सिक्स पॉइंट थ्री से। इधर आप क्लोज लगा देंगे क्योंकि इक्वल्स टू का साइन है, और यहाँ पर नंबर लाइन बनाएंगे तो इधर जीरो आपके पास, इधर सिक्स पॉइंट थ्री है, इधर नेगेटिव इन्फिनिटी है, इधर पॉजिटिव इन्फिनिटी है। अब क्योंकि ये लेस देन है तो सिक्स पॉइंट थ्री की तरफ नॉट लगाएंगे, इसको डार्क कर देंगे क्योंकि सॉल्यूशन का पार्ट है, और इसके जो लेफ्ट वाला पोर्शन है इसको आप कर देंगे शेड, तो ये आपका आंसर आ जाएगा। उसके बाद चलिए जो क्वेश्चन नंबर थर्ड पे चलते हैं। यहाँ पर क्या कहता है कि find the range of the value of x which satisfy this, graph the value of the same he question है, ठीक है, सेम ही क्वेश्चन है, आपको इसको सिंप्लीफाई करना है, सिंप्लीफाई करके जो वैल्यू आएगी उसको नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करना है। लेकिन इस क्वेश्चन में डिफरेंस क्या है, डिफरेंस ये है कि यहाँ पर इनइक्वलिटी का साइन आपको दो दो बार दे रखा है, यानी दो इनइक्वलिटी को इकट्ठा कर दिया, ठीक है, दो इनइक्वलिटी को इकट्ठा कर दिया। सोच रहे हैं कि हम कंफ्यूज हो जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं है भैया, हमें सब कुछ आता है, हम कर लेंगे। तो इधर आ गया माइनस वन बाई थ्री, इधर आ गया माइनस वन बाई थ्री, इधर हो गया एक्स बाई टू, और यहाँ three plus one four by three, इधर आ गया वन बाई सिक्स। तो अब आप बीच में जो टर्म है पहले इसका आप एलसीएम ले लो, तो ये देखो सिक्स आ गया, इधर आ जाएगा थ्री एक्स माइनस एट। अब यहाँ भी सिक्स है, यहाँ भी सिक्स है, तो इसको भी मैं सिक्स ही बना लेता हूँ, इसको क्यों छोड़े हम, इसको टू से मल्टीप्लाई करके सिक्स बना लिया, ठीक है। तीनों का डिनोमिनेटर सेम है, कॉमन निकाल देंगे, ठीक। अब यहाँ पर कॉमन निकालने के बाद बचेगा क्या, माइनस टू बचा, यहाँ पर बच गया आपके पास थ्री एक्स माइनस एट, यहाँ पर बचा वन। अब यहाँ पर बीच में क्या करना है आपको, ऐसे क्वेश्चंस के अंदर जब डबल इनइक्वलिटी होगी और दोनों को आप इकट्ठे सॉल्व कर रहे हो, तो उस केस में आपको जो बीच वाली टर्म है ना, यहाँ पर आपको एक्स लेकर आना है, यानी एक्स के साथ जो बाकी चीज़ें उनको एक एक करके ख़त्म करते जाना है, ठीक है, एक एक करके ख़त्म करते जाना है। अब थ्री एक्स है यहाँ पर, थ्री है यहाँ पर, और ये माइनस एट है, तो इन दोनों में से आप पहले माइनस एट को हटा पाओगे, पहले आप थ्री को डायरेक्टली नहीं हटा सकते, ठीक है। तो पहले माइनस एट हटाएंगे, माइनस एट को हटाने का मतलब है कि प्लस एट कर देंगे। अब प्लस एट करेंगे तो इधर भी करेंगे, इधर भी करेंगे, इधर भी करेंगे, तो माइनस टू प्लस एट, Three x minus eight plus eight, इधर आ जाएगा वन प्लस एट, इधर आ जाएगा सिक्स, इधर आ जाएगा थ्री एक्स, इधर आ जाएगा नाइन। अब थ्री हटाना है तो थ्री से डिवाइड कर दो, ठीक है, इसको भी थ्री से डिवाइड कर देंगे, इसको भी कर देंगे और इसको भी कर देंगे। तो यहाँ रह जाएगा टू, यहाँ रह जाएगा एक्स, यहाँ रह जाएगा थ्री। तो अब x की वैल्यू है टू से लेकर थ्री तक बीच में बिलोंग करेगी। अब यहाँ पर टू को इंक्लूड करना है, थ्री को इंक्लूड नहीं करना है। तो इंटरवल्स में आप लिखेंगे आंसर, तो टू की तरफ क्लोज इंटरवल रहेगा, थ्री की तरफ ओपन इंटरवल रहेगा। अब ये कह रहा है कि भाई नंबर लाइन पर भी दिखा दो, तो कोई दिक्कत नहीं है, दिखा देंगे भाई। यहाँ पर जीरो हो गया, इधर टू हो गया, इधर थ्री हो गया। तो अब ये कह रहा है कि टू को तो इंक्लूड करना है, तो टू की तरफ सर्कल करके डार्क कर देना, थ्री पे सर्कल करके उसको लाइट छोड़ देना, और इन दोनों के बीच का जो पोर्शन है उसको कर देना शेड। तो ये आपका आंसर आ जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्ड का। उसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Solve the following system linear inequation and represent the solution set on the number line. अब यहाँ पर आपको दो अलग अलग इनइक्वलिटी दे रखी हैं, उन दोनों को अलग अलग सॉल्व करके कॉमन सॉल्यूशन पर हमें पहुंचना है। तो जैसे यहाँ पर फर्स्ट पार्ट में है, कहता है कि x plus four greater than equals to zero और दूसरा है two x minus one less than equals to zero. तो यहाँ से हम निकालेंगे x की वैल्यू आएगी ग्रेटर देन माइनस फोर, यहाँ से वैल्यू निकालेंगे आएगा two x less than equals to one, यानी x की वैल्यू आ गई less than equals to one by two. अब जो कॉमन सॉल्यूशन है इनके बीच का वो आपको शेड करना है, ठीक है। वो हम कैसे करेंगे, अब यहाँ पर कह रहा है कि भाई इसकी वैल्यू माइनस फोर से बड़ी होनी चाहिए, इससे छोटी होनी चाहिए। तो यानी अगर आप इंटरवल में लिखोगे तो माइनस फोर से लेकर वन बाई टू तक ये वैल्यू आएगी। तो इसको नंबर लाइन पे आप दिखा देंगे, माइनस फोर इधर हो गया मान लो, ये ज़ीरो हो गया, इधर वन बाई टू हो गया। तो अब इसको भी इंक्लूड करना है, इसको भी इंक्लूड करना है, दोनों में इक्वल्स टू का साइन है तो दोनों की तरफ नोट करके इसको डार्क कर देना है और उनके बीच वाला पोर्शन है इसको आपको कर देना है शेड। तो आंसर आ जाएगा इसका माइनस फोर से लेकर वन बाई टू तक के बीच में, ठीक है। अब इसका जो सेकंड पार्ट है वो देखिए, सेकंड पार्ट में कहता है कि x plus four less than equals to zero, यहाँ पर ग्रेटर था, यहाँ लेस है, ठीक है, यहाँ पर लेस है, यहाँ पर ग्रेटर है, इतना फर्क है, बाकी तो सब कुछ वही है। यानी यहाँ से x की वैल्यू लोगे less than equals to minus four, अब यहाँ से वैल्यू लोगे तो आएगी वही greater than equals to one by two. अब यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखो, इसमें और इसमें साइन का फर्क आ रहा है। साइन के फर्क आने की वजह से क्या हो रहा है कि इसका जो सॉल्यूशन है वो पॉसिबल ही नहीं होगा। पॉसिबल क्यों नहीं होगा? क्योंकि कुछ कॉमन सॉल्यूशन आएगा ही नहीं। यहाँ पर ये कह रहा है कि x की वैल्यू माइनस फोर से छोटी होनी चाहिए, तो माइनस फोर अगर यहाँ पर है, ठीक है, इसको काउंट करेंगे, इससे छोटी वैल्यू होगी तो इधर शेड हो जाएगा। और जब ये बात कर रहा है कि x की value greater than equals to one by two है, इधर वन बाई टू हो गया। अब यहाँ ग्रेटर है तो इसका सोल्यूशन इधर आ गया। तो भाई ये इधर कह रहा है कि मैं तो इधर जा रहा हूँ, ये इधर कह रहा है मैं तो इधर जा रहा हूँ, दोनों में कुछ कॉमन प्रोग्राम ही नहीं है, ठीक है, दोनों में कोई सहमति ही नहीं है। अब दोनों में कोई सहमति नहीं है तो हम क्या करेंगे, इन दोनों की लड़ाई का फ़ायदा उठाएंगे। हम कहेंगे भैया आपका तो कोई सॉल्यूशन ही नहीं है, आप दोनों अलग अलग डायरेक्शन में भाग रहे हो, तो आपका कोई भी सॉल्यूशन नहीं है, इसमें लिख देंगे नो सॉल्यूशन। तो ऐसे हर एक क्वेश्चन में आपको देखना कॉमन सॉल्यूशन निकलेगा तो उसको शेड कर देना, नहीं निकलेगा तो लिख देना सीधा भैया नो सॉल्यूशन।
उसके बाद आ जाओ नेक्स्ट क्लास, ओ, नेक्स्ट क्वेश्चन पर। कहता है solve each of the following equation in R and represent the solution set on the number line. वही बात कर रहा है। अब यहाँ पर दो दो इनइक्वलिटी इकट्ठी कर रखी है, इतना ही डिफरेंस है बस, बाकी कोई डिफरेंस नहीं है। तो इसमें चलो हम एक थर्ड पार्ट ले लेते हैं। ठीक है, मैं यहाँ पर सिलेक्टेड पार्ट कर रहा हूँ, बाकी आप क्वेश्चन इजीली कर पाएंगे। अगर फिर भी किसी में कोई डाउट हो, कुछ आपको पूछना हो, कुछ आपको लगे कि नहीं भाई ये क्वेश्चन नहीं हो पा रहा है, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दो, कोशिश करूँगा कि आपको सोल्यूशन आपको मिल जाए। ठीक है, यहाँ पर देखो टू एक्स माइनस वन, इधर से आ जाएगा x plus seven minus x by three greater than two. अब यहाँ पर ये जो बीच वाली टर्म है, यहाँ से आपको अब एक्स लेकिन यहाँ पर भी है, एक्स लेकिन यहाँ पर भी है, तो अब ऐसे में आपको क्या करना चाहिए कि यहाँ पर मैंने क्या कर दिया, हाँ ठीक कर दिया। तो ऐसे में हमें क्या करना चाहिए, इन दोनों को अलग सॉल्व करना चाहिए, इन दोनों को अलग सॉल्व करना चाहिए। क्योंकि हमें क्या करना होता है, अगर हम इन दोनों को इकट्ठा लेके चलें, जैसे ये वाला क्वेश्चन आप करोगे इसको इकट्ठा लेके चल सकते हो, क्योंकि एक्स सिर्फ इसमें यहीं पर ही है, यहाँ पर एक्स है ही नहीं। ठीक है, इसमें भी आप इकट्ठा लेके चल सकते हो, लेकिन इसमें क्योंकि यहाँ भी एक्स है और यहाँ पर भी एक्स है, तो आप बीच में खाली एक्स लेकर नहीं आ पाओगे। ठीक है, अगर हम इसको एक बार नहीं आ पाएगा। ठीक है, क्यों नहीं आ पाएगा उसका रीज़न मैं आपको बताता हूँ। देखो अगर मैं इसको ऐसे ही सॉल्व करूँ तो एलसीएम लिया हमने थ्री आ गया, इधर से आ जाएगा three x plus seven minus x. अब ये जो थ्री है इसको आप मल्टीप्लाई कर दो, इधर आ जाएगा सिक्स एक्स माइनस थ्री, इधर three x minus x two x plus seven. ठीक है, अब मान लो यहाँ से हम सेवन हटा सकते हैं, हटा देंगे सेवन को। ठीक है, अब यहाँ उसके बाद जब टू एक्स को टू हटाने की बारी आएगी तो टू से अब यहाँ भी डिवाइड करेंगे, लेकिन एक्स तो यहाँ पर भी रह जाएगा ना। अगर मैं यहाँ से एक्स को हटाऊंगा तो सिक्स एक्स मुझे यहाँ भी माइनस करना पड़ेगा, यहाँ भी करना पड़ेगा, यहाँ भी माइनस करना पड़ेगा, तो एक्स यहाँ से हटके यहाँ पर आ जाएगा, तो कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो आपने अब क्या करा, इसको इतना सॉल्व कर लिया। अब ये वाली इनइक्वलिटी को अलग सॉल्व कर दो आप, six x minus three greater than equals to two x plus seven, और इस वाली इनइक्वलिटी को अलग सॉल्व कर दो। तो यहाँ से आ जाएगा आपके पास फोर एक्स, यहाँ से आ जाएगा टेन, एक्स की value greater than equals to ten by four का मतलब फाइव बाई टू। ठीक है, यहाँ पर सेवन उधर जाके माइनस हो जाएगा, माइनस फाइव, एक्स की value greater than minus five by two. अब यहाँ भी ग्रेटर देन की बात कर रहा है, यहाँ भी ग्रेटर देन की बात कर रहा है। ठीक है, साइन यहाँ पर कहीं हमारा चेंज नहीं हुआ है। अब यहाँ पर देखो माइनस फाइव बाई टू तो आपका इधर है, इसको इंक्लूड नहीं करना तो इस पर डार्क उसको लाइट छोड़ देना। यहाँ पर फाइव बाई टू इधर है, ठीक है, इसको डार्क करना है। अब इसमें भी कह रहा है ग्रेटर देन इक्वल्स टू, तो इसको हमने डार्क कर दिया है, और ग्रेटर का मतलब है कि इधर शेड करना है, और इसमें भी ग्रेटर देन का साइन है तो इसके लिए भी हमें शेड इधर ही करना है। तो अब दोनों में कॉमन देखोगे कि दोनों में कॉमन पार्ट क्या आ रहा है, तो दोनों में कॉमन पार्ट आपका ये वाला ही बनेगा। तो इन दोनों का जो फाइनल आंसर आएगा वो यही वाला आएगा कि x की value greater than और equals to five by two. अब इसको इंटरवल में लिखेंगे तो फाइव बाई टू से लेकर इन्फिनिटी, ये हमारे पास इन दोनों का एक कॉमन सॉल्यूशन आ जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का थर्ड पार्ट। और इसमें यहाँ पर भी देखो, यहाँ भी एक्स है, यहाँ भी एक्स है, यहाँ भी एक्स है, तो इसमें भी आप इसको इन दोनों को अलग सॉल्व करो, इन दोनों को अलग सॉल्व करो। तो थ्री एक्स प्लस सेवन, ठीक है, इसको अलग सॉल्व कर लेते हैं, five minus two x, thirteen minus six x. तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस टू, इधर आके प्लस हो जाएगा और ये सेवन उधर जाके माइनस हो जाएगा। तो एक्स की value greater than equals to minus two by five, और यहाँ से माइनस सिक्स को उधर लाओगे प्लस हो जाएगा, सिक्स माइनस टू फोर और थर्टीन माइनस फाइव एट, यहाँ पर ये टू आ गया। तो यहाँ पर माइनस टू बाई फाइव है, यहाँ पर greater than equals to two है। तो जब आप इसको नंबर लाइन पे आप बनाओगे तो माइनस टू बाई फाइव इधर आया, ठीक है, इसका जो कॉमन पार्ट है वो ग्रेटर देन है इसलिए इधर जाएगा, greater than equals to two मतलब टू इधर है, तो इसका जो कॉमन पार्ट है वो भी इधर आएगा। तो दोनों का कॉमन सोल्यूशन यही वाला बन रहा है, ठीक है, ये इसके सॉल्यूशन में भी आ रहा है, इसके सॉल्यूशन में भी आ रहा है। तो हमारा जो आंसर आएगा एक्स की value greater than equals to two, मतलब टू से लेकर इन्फिनिटी तक, ये आपका आंसर आ जाएगा उसके पार्ट नंबर फोर का। Solve the following system of inequation, represent the solution set on the number line. तो इसको अब आप खुद ही सॉल्व करना, इसमें आपको ये अलग सॉल्व करना, ये अलग सॉल्व करना, जैसे हमने पिछला क्वेश्चन करा है वैसे ही आपको करना है। सॉल्व द फॉलोइंग इनइक्वेशंस, अब यहाँ पर सिर्फ सॉल्व करना है, नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट नहीं करना। तो सॉल्व करने हम सॉल्व कर ही रहे हैं, उसी तरीके से ही सॉल्व करना है आपको, कुछ नया तरीका ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। तो चलो इसमें से फर्स्ट पार्ट देख लो, एलसीएम लेना आपको, फोर एलसीएम आएगा, तो यहाँ जाएगा टेन एक्स, यहाँ three x, thirty nine upon four, four four denominator में दोनों में कैंसिल हो जाएगा, इधर आ जाएगा थर्टीन एक्स, थर्टीन से डिवाइड करेंगे एक्स की value greater than equals to three, तो यानी आंसर आएगा आपका थ्री से लेकर इन्फिनिटी तक, ठीक है। और कर लेते हैं किसका, फोर्थ पार्ट कर लेते हैं, three x minus four upon two greater than equals to x plus one upon four minus one. अब यहाँ जो राइट हैंड साइड है उसमें एलसीएम ले लो, ठीक है। बहुत सिंपल से क्वेश्चन है, एक जैसे आप नॉर्मल इक्वेशन सॉल्व करते हो वैसे ही करना है, बस माइनस जब आ जाए एक्स की तरफ तब आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो इधर आ गया जी फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व एक्स, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, आ जाएगा two x plus two minus eight. तो टू एक्स को इधर लाएंगे टेन एक्स हो जाएगा, यहाँ पर ये माइनस सिक्स होएगा, इधर प्लस सिक्सटीन जाएगा तो टेन ही बचेगा, तो एक्स की value greater than equals to one, यानी वन से लेकर इन्फिनिटी तक। ये आपका आंसर आ जाएगा क्वेश्चन नंबर सेवन्थ का fourth part.
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, सॉल्व सॉल्व ही करना है। तो इसमें एक ही इसका जो, अच्छा यहाँ पर ये दो इनिक्वलिटी एक ही क्वेश्चन के अंदर दे रखी है, वैसे ही आपको दोनों को अलग अलग सॉल्व कर देना है, ठीक है। जैसे फर्स्ट वाली आपके पास है फोर एक्स अपॉन में three minus nine upon four less than x plus three upon four, इसको अलग सॉल्व करेंगे और जो दूसरी आपको दे रखी है यहाँ पर इसको अलग सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर देखो चार और तीन का एलसीएम ले लोगे, ट्वेल्व आ जाएगा, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, इधर एलसीएम आ जाएगा फोर, इधर आ जाएगा आपके पास फोर एक्स प्लस में थ्री। तो यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो या इस फोर से इसको आप कैंसिल भी कर सकते हो। तो इधर तो sixteen x minus twenty seven रह गया, इधर से थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व और ये क्या था प्लस थ्री था, ये थ्री थ्री ज़ा नाइन, ट्वेल्व को इधर लाओगे माइनस हो जाएगा फोर एक्स और ये इधर जाके प्लस हो जाएगा थर्टी सिक्स, एक्स की वैल्यू आ जाएगी आपके पास लेस देन नाइन, ठीक है। ये इसका सोल्यूशन आ गया, एक्स की वैल्यू लेस देन नाइन। यहाँ पर हम करते हैं तो इन दोनों का एलसीएम लेते हैं, सिक्स आ जाएगा, तो थ्री टू ज़ा सिक्स, टू से इसको मल्टीप्लाई कर दो, इसको खोल देंगे तो ये साइन दोनों के माइनस ही आएंगे, तो fourteen minus seven, seven x हो गया, माइनस फोर इधर चला जाएगा सिक्स एक्स, इसको उधर लाओगे आप एक्स हो जाएगा, इसको उधर ले जाएंगे फोर हो जाएगा। तो यहाँ पर कह रहा है एक्स की वैल्यू ग्रेटर देन फोर है और यहाँ पर कह रहा है एक्स की वैल्यू लेस देन नाइन है। तो अगर हम देखो नंबर लाइन से समझ लो, सॉल्यूशन एक कंबाइन दे देंगे फिर हम, एक्स की वैल्यू फोर से बड़ी है, इधर फोर है, इससे बड़ी है, ठीक है, और नाइन से छोटी है, नाइन से छोटी है मतलब इधर, तो दोनों का जो कॉमन सॉल्यूशन है इनके बीच में रहेगा। तो यानी हमारा जो आंसर है वो क्या रहेगा कि एक्स की वैल्यू फोर से लेकर नाइन तक के बीच है, तो एस एस को लिख सकते हो greater than four and less than nine. ये आपका एक कॉमन सॉल्यूशन आ जाएगा क्वेश्चन नंबर एट के फर्स्ट पार्ट का, ठीक है जी। इसी तरह सेकंड पार्ट आप कर सकते हैं। नाइन्थ में भी आपको ऐसे ही सॉल्व करना है, नाइन्थ में भी ऐसे ही सॉल्व करना है, कुछ भी ऐसा नया नहीं है इसमें जो मैं आपको यहाँ पर स्पेशली बताऊँ, तो आप इसको सिंपली सॉल्व कर देना। बस यही क्वेश्चन था इसके अंदर। तो इसकी एक्सरसाइज है थ्री पॉइंट वन। तो आज की जो वीडियो है उसमें हम यहीं पर ही इसको फिनिश करते हैं। आई होप आपको सारे क्वेश्चन अच्छे समझ में आ गए होंगे। फिर भी कोई क्वेश्चन में अगर आपको डाउट लगता है तो आप अपने कमेंट बॉक्स में कमेंट अपना बता सकते हैं, जो भी आपका डाउट है उसको कोशिश करेंगे कि वो दूर हो सके, ठीक है। और ये हमारी सीरीज़ अगर आप लोगों को पसंद आ रही है तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ जो स्पेशली M L Bhargava से पढ़ाई कर रहे हैं और M L Bhargava का कंटेंट उनको अवेलेबल नहीं हो रहा, तो इस चैनल पर वो आ सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। Thanks to all of you.